IPL का 47 मैच हदरबाद के राजिवगांध्य स्टेडियम में कॉलकत्ता नाइट राइडर्स और संराइजर्स हदरबाद की बीच खेला गया था जहां कॉलकत्ता नाइट राइडर्स ने टॉस जी कर पहले बले बाजी करनी का फैस्ला किया था अपने पारी में कॉलकत्ता ने संराइजर सेधरबाद के सामने अपने नौ विकेट खोकर 172 रनों का लक्षे रखा और अच्छी गेंदबाजी के चलते कॉलकत्ता इस लक्षे का पीछा करने में काम्याब भी रही लेकिन संराइजर के मालकीन कावया मारन जो कि अक्सर अपनी टीम का सपोर्ट करते हुए मैच में दिखाई देती हैं अपनी टीम को हारता देखने राश चेहरे की तस्वीर मैच के बाद से ही सोशन मीडिया पर काफी तीजी से वाइरल हो रही है कावया हमेशा कामरे पर अपनी टीम को लेकर अपने चेहरे से अपने भाव्यक्त करते हुए दिखती आई हैं मैच के दोरान उनके हाव भाव देखकर ही पता लगया जा सकता है कि उनकी टीम मैच में कैसा प्रदर्शन कर रही है गुरुवार की शाम उनकी टीम संराइजर से अधरबाद इस आईपील सीजन में नौ मैचों में अब तक छे हार अपने नाम कर चुकी है लेक चरण में पाँच मैच बाकी है और अगर वह सभी में जीत हासिल कर लेती है तब ही वह प्ले आउफ में जगह बना सकती है एक भी हार उन्हें आईपील से बाहर कर सकती है कॉलकता नाइट राइडर्स के खिलाफ उनकी इस हार ने काब्या मारन को एक बार फिर दुखी किया और उनके उदास शेहरे की तस्वीर को उनके फैन सोशल मीडिया पर हर जगह वायरल कर रहे हैं उनकी टीम के फैन्स को उन्हें इस तरह उदास देखकर बुरा लड़ा उनके प्रेज़ेंट्स को ने उसके लिए खेद महसूस कर उनकी तस्वीर सोशल मीडिया पर पोस्ट की कहा कि वे ऐसी टीम डिजर्व नहीं करती सन्राइजर्स अपना अगला मैच राजस्थान रॉयल्स के साथ साथ मही कुर्जापुर की सवाई मानसी इंडोर स्टीडियम में खेलेगी